दोस्तो वैसे तो ये कल्यूग चल लहा है और इस दोर में बिना फायदे के कोई किसी की मदद नहीं करता लेकिन दोस्तो आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे लोगों से मिलवाएंगे जिने देखने के बाद आपको ये यकीन करना पड़ेगा कि इंसामियत आज भी जिन्दा है ये वीडियो नियोक सिटी का है जहां पर एक गरीब आदमी ठंड में सड़क पे पैठा रहता है तभी वहां से गुजरने वाले एक सक्स ने जब इस गरीब व्यक्ति को ठंड से ठिटूरते हुए देखा तो उसके पास आया और उसे अपनी जैकेट तौफे में दे दी जैकेट पाते ही ये गरीब व्यक्ति बेहत खुश हुआ दोस्तो जब बाइक रेस होती है तो हर एक राइडर सबसे आगे निकलना चाता है क्योंकि उसे रेस चीतना होता है लेकिन दोस्तो यहां देखिए जब इस बाइकर की बाइक खराब हो जाती है तो वो दूसरे बाइकर से लिफ्ट मांगता है रेस के दोरान लिफ्ट देना तो दूर की बात है कोई बाइकर अपनी बाइक तक भी भी नहीं करेगा लेकिन दोस्तों यहाँ एक अजीब सी चीज़ देखने को मिली देखिए कैसे इस बाइकर ने बाइक को रोका और अपने साथी कमपटीटर को अपने बाइक के पीछे बैठा लिया दोस्तों हम मेंसे कई सारे लोग ऐसे होते हैं जो कुट्टों को पालते हैं क्योंकि कुट्टे सच में बहुत वफदार होते हैं इसका जीता जाकता सबूत ये है कि जब हरियाना में एक महिला ने अपनी नौजाद बच्ची को नाले में फेक दिया तो इन्ही कुट्टों ने उसकी हिफाज़त की जब नौजाद बच्ची की मा ने बच्ची को नाले में फेक आ तो वहां मुझूद कुट्टों ने उन्हें देख लिया फिर ये कुट्टे इनसान से मदद मागने के लिए भोकने लगते हैं जब काफी देर भोकने के बाद भी कोई इनसान इनकी मदद के लिए नहीं आता तो ये कुट्टे इस बच्ची को अपने पैरों के मदद से नाले से बाहर निकालते हैं इसके बाद इस बच्ची को हॉस्पिटल में भरती कराया गया जहां इस नौजात बच्ची की जान बच गई यहां देखे कैसे ये बॉइफरेंड अपनी गर्फरेंड के बाल को सेप करता है दरसल इसकी गर्फरेंड को एलोपेसिया नाम की बिमारी हो गई थी जिसकी बज़े से इसकी गर्फरेंड के सर के बाल गिरने लगे थे ये बात इसके बॉइफरेंड को अच्छी तरीके से पता थी कि कि किसी भी लड़की को गंजा होना पसंद नहीं होता इसलिए अपनी girlfriend के बाल की saving करने के बाद ये खुद के बाल की भी saving कर लेता है सच में दोस्तो ऐसे प्यार करने वाले बहुत ही कम देखने को मिलते हैं यहां देखिए जब इस बच्चे को पता चलता है कि नाला जाम है तो वो बारिस में भींगता हुआ नाले के पास आता है फिर उस नाले के धकन को उठा के उसमें जमे कचले को बाहर निकाल देता है फिर सलक पे लगा हुआ पानी नाले के जरिये निकल जाता है दोस्तों कभी-कभी सड़कों पे चलने वाली गाड़ियां खतरनाक हो जाती हैं ऐसे में एक्सिडेंट होने के चांसेस बहुत ज्यादा हो जाते हैं लेकिन आप यहां देख सकते हैं कि जब इस कुट्टे को कार ने टकर मारी तो यह कुट्टा काफी तेर तक सलक पे बैठा रहा और होता रहा ऐसे में महज 11 साल के बच्चे ने अपनी जान को जोखिम में डाल के इस कुट्टे को सलक से उठाया और उसे हॉस्पिटल ले गया यहां देखिए जब एक वेक्ति ट्रेन के अंदर जाता है तो उसका पैर फल्चाता है ऐसे में इस शक्स को बचाने के लिए प्लेटफॉर्म पे मौजूद सभी लोगों ने ट्रेन को हिलाना शुरू कर दिया फिर थोड़ी तेर बाद इस शक्स का पैर सही सलामत बाहर निकल गया आज के दौर में इंसान के अंदर इंसानियत खतम हो चुकी है लेकिन आप यहां देख सकते हैं कि कैसे इस बुजुर्ग वेक्ति ने इस कुट्टे को अपने हाथों से पानी पिलाया इस वीडियो को जिसने भी देखा वो बेहत आवुक हो गया जो लोग कुट्टे पालते हैं वो कुट्टे से बेहत प्यार करते हैं लेकिन ऐसे बहुत कमी लोग देखने को मिलते हैं जो आवारा कुट्टों की मदद करते हूं यहां देखिए जब एक सक्स सलक से गुजर रहा था तो उसे आवारा कुट्टा दिखा इस कुट्टे की मदद करने के लिए ये सक्स फौरण कुट्टे के पास आ गया ये सक्स इस कुट्टे को चादर उड़ाता है और इसके बदन को प्यार से सहलाता भी है ऐसे डॉग लवर कम ही देखने को मिलते हैं दोस्तो जब इस्टोर में मौजूर आदमी ने देखा कि बाहर बारिस हो रही है तो वो अपने इस्टोर का गेट खोल देता है ताकि इस्टोर के बाहर बैठा कुट्टा अंदर आ जाए यह कुट्टा इतना समझदार होता है कि यह किसी के उपर बोज नहीं बनना चाता इसलिए यह कुट्टा गेट के अंदर बैड आता है यहाँ देखे जब यह लड़की काफी कोशिस करने के बाद भी सलक पार नहीं कर पाती तो एक औरत आती है अपने हातों से गाड़ियों को रुकने का सिगनल देती है और इस लड़की को अपने पीट के उपर बैठा के सलक पार करा देती है चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत सुक्रिया